चोटे नवाब सैफ अली खान और वेरी टालेंटेड अन्वर्सिटाइल विद्या बालन के साथ काम कर चुके एक अक्ट्रिस का टॉपलेस फोटोशूट ने खीचा ध्यान क्यू करवाया टॉपलेस फोटोशूट इसकी वजह जानकर हैरान रह जाएंगे आप फोटोशूट को लेकर अक्ट्रिस का चौकाने वाला खुलासा वेली अक्ट्रिस है रायमा सेन जो सैफ अली खान और विद्या बालन की फिल्म परनीता से लाइमलाइट में आई थी इतने सालों बाद अब रायमा अपने बोल्ट फोटोशूट को लेकर सुर्खियों में है रायमा ने अपनी ये टॉपलेस तस्वीरों को इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया था और इसी वज़र से उन्होंने खूग खबरे बटोरी कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में से उनका कमबैक बता गया तमाम खबरों के बाद अब रायमा सेन ने पोस्ट को लेकर अपनी बात कही है उन्होंने कहा कि इस फोटो शूट के बाद वो ये नहीं सोच रही थी कि उनकी इमेज पर इसे प्रभाव पड़ेगा या इसके साथ क्या लाइफ में रिस्क आएगा रायमा ने आई एनस से बातचीत में कहा मैं अपने इमेज को लेकर बिलकुल चिंतित नहीं हूँ मैंने कुछ फोटोस इंस्टाग्राम के लिए शूट कराये थे मुझे लगता है कि मुझे अभी भी रोल मिलेंगे जो मैं डिज़र्व करती हूँ मैंने अपनी जगर बनाई है मुझे नहीं लगता कि कोई मुझे टाइपकास्ट करेगा ऐसा नहीं है कि इस फोटोशूट के बाद मुझे केवल बोल्ड रोल्स ही मिलेंगे इस शूट को कराने के पीछे का आइडिया ये नहीं था शूट इसलिए कराया था क्योंकि लोगडाउन लगा हुआ था और कुछ करने के लिए नहीं था मुझे लगा कि फैंस के सामने मुझे एक अलग तरह से आना चाहिए तो मैंने ये किया कल में शायद पारंपर एक कपड़े पहन कर फोटो शूट कराती नजर आओ आपको मुझे नहीं लगता कि इन चीजों से कोई फरक पड़ता है वेल लॉगडाउन में राइमा के पास कुछ करने को नहीं था इसलिए टॉपलेस फोटो शूट करवाया वा जी वा इस रीजन पर आपके कमेंट्स तो ज़रूरी है कुछ समय की पबलिसिटी के लिए क्या क्या कर जाते है सेलिप्स हाहा